पटोधी बहू और कपूर खांदान की बेटी करीना एक बार फिर माप बनने वाली है पहली प्रेग्रेंसी को उन्होंने खोब इंचोई किया उनका मेटनिटी स्टाइल खुब फेमस भी हुआ लेकिन फैशन के अलावा बेवो अपने एटिटीूड के लिए बेहत फेमस है लेकिन जो बात है आज हम आपको बताने वाले हैं शायद उनके बारे में आपको जानकारी ना हो शायद आपको पता ना हो कि करीना का पहला नाम सिद्धिमा रखा गया था जो कि उनके दादा राज कपूर ने दिया था लेकिन मा बबिता ने अपनी प्रेगनेंसी के दौरान पढ़ी एक बुक एना केरे नीना से इंस पैड होकर बेटी को करीना नाम दे दिया सब जानते हैं कि करीना एक बहतरीन और महंगी एक्ट्रेस है तो जाहिर सी बात है कि पैसा भी खुब कमाया हुका लेकिन उनकी हाइपाई शॉपिंग का सारा खर्चा उनके नवाब यानी सैफली खान उठाते हैं बेवो पहली ऐसी हिरोईन है जिसने च्छै खान के साथ इंडस्ट्री में काम किया शारुक, सल्मान, आमिर, सैफली और इमरान खान के अलावा उन्होंने अंग्रेजी मीडिया में इर्फान खान के साथ भी काम किया अफेर्स की बात करें तो शाहित करीना के चर्चे हर ओर थे लेकिन बेवो ने शाहित को एक तरह से धोका दिया फिर्म टेशन में करीना सैफ के नजदीक आई सैफ ने उन्होंने दो बार पैरिस में ही प्रपोस किया पहली बार करीना ने इंकार किया जब की दूसरे प्रपोसल पर दो दिन बाद बेवो ने हां कह दी जब ये बात शाहित को पता चली तो वो पीछे हट गई फरिज खान से भी उनका सीक्रेट अफियार रहा ये बात भी सच है कि शाहित कपूर के कहने पर वो शाकाहारी बन गई थी और अभी भी है मगर अफसोस दोनों का रिष्टा जादा नहीं चल पाया फिल्म हिरोईन में करीना ने 138 डिजाइनर ड्रेसेज पहनी थी जो एक रिकॉर्ड है करीना चमेली फिल्म के तयारी के लिए कई बार मुंबई के रेड लाइट एरिया मिचाती थी और सेक्स वर्कर्स के हावभाव को गौर से देखती थी फिल्म फिदा में करीना ने नेगटिव रोल निभाया लेकिन पती के साथ की गई उनकी सारी फिल्म में टशन, कुर्बान और एजेंट विनोस फ्लॉप रही करीना होली का त्योहार नहीं मनाती दरसल दादा राज कपूर के निधन के बाद उन्होंने फेस्टिवल सेलिब्रेट करना छोड़ दिया पेवरेट एक्ट्रेस की बात करें तो वो अपनी मा बविता की आक्टिंग नहीं बलकि नरगेस और मीना कुमारी को फसंद करती थी बेबो को घुर सवारी करना बहुत पसंद है और उनकी बेस्ट्रेंट्स की बात करें तो अमरिता अरोडा, मलायका अरोडा और इशा देवल है एक एक्ट्रेस से वो जम कर लड़ाई भी कर चुकी है और वो नाम है विपाशा बसू मूवी अजनभी के सेट पर करीना बिपाशा से जम कर लड़ी दरसल करीना के कॉस्ट्यूम डिजाइनर ने बिना पूछे बिपाशा को सला दे दी करीना ने बिपाशा को काली बिल्ली कह दिया था लड़ाई इतनी बढ़ गई कि करीना ने विपाशा को थपड़ तक चड़ दिया था फिलहाल जब सैव के बर्दे पर करीना ने विपाशा को इंवाइट किया तो मामला खत्म हो गया भले है फिर्म रिफ्यूजी में करीना ने डेब्यू किया था लेकिन कहोना प्यार के लिए राकेश रोशन की पहली सेलेक्शन करीना थी लेकिन कुछ मन मुटाव की चलते करीना ने रिफ्यूजी से डेब्यू किया Lifestyle Magazine वेरवे की लिस्ट में बेबो दो बार देश की Most Powerful Women चुनीचा चुकी है Eastern Eye Magazine के लिस्ट 2011-12 में वो दो बार इंडिया के सबसे होट और एशिया के सबसे सेक्सी महिला चुनीचा चुकी है जबकि People Magazine 2010 में उन्हें इंडिया के सबसे खूबसूरत महिला का खिताब दिया था करीना अब तक 6 Film Fair Award चीट चुकी है Refugee के लिए Best Debut, चमेली के लिए Special Jury, देव के लिए Best Actress Critics, ओमकारा के लिए Best Actress Critics, जब भी Met के लिए Best Actress, वी आर फैमली के लिए Best Supporting Actress का Award मिल चुका है करीना इकलौती अक्ट्रेस हैं जिने CNN की Who Mattered Most in India लिस्ट में जगह मिली बहुत कम लोग जानते हैं कि किताबों की को राइटर भी करीना है, महिदेव फिल्म में उन्होंने पहली बार गाना भी गाया था करीना का पूर युनिवर्सल स्टूडियोज में शूटिंग यानि कि कमबकत इश्क फिल्म के लिए करने वाली पहली इंडियन एक्ट्रेस है सभी जानते हैं कि बेवों ने अपनी फर्स प्रेगनेंसी कितनी इंजॉय की इस दोरान वो काम करती रही इवेंट और फैशन शोद अटेंड करती रही तैमूर के पैदा होने के बाद उन्होंने करीब 16 कीलो वजन घटा कर वापसी की करीना की लाइफ स्टोरी से जुड़ा ये पैकेज आपको कैसा लगा हमें बताना ना भूले और साथ ही में कॉमेंट बॉक्स में शियर करें आप आगे किस दीवा की लाइफ स्टोरी चानना चाहते हैं